गाइस fifa world cup का आयोजन इस बार qatar में हो रहा है, जिस वजह से fifa ने Pakistan को अमीर बना दिया है। fifa की वजह से पाकिस्तान दो बिलियन डॉलर कमा चुका है। गाइस काफी लोगों के मन में सवाल चल रहा होगा कि ये fifa क्या है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम सभी भारत देश के निवासी और, और हमारे इस भारत देश का राष्ट्रीय खेल हॉकी है, परंतु हमारे इस देश में अधिकतर क्रिकेट देखा जाता है। भारत के अधिकतर लोगों को क्रिकेट देखना अच्छा लगता है। तो दोस्तों, आप सभी ये तो जानते ही हैं कि क्रिकेट एक इंटरनेशनल खेल है जिसको बहुत से देशों के द्वारा खेला जाता है, लेकिन बाकी देशों में क्रिकेट से भी प्रिय एक खेल है जिसको लोग क्रिकेट से भी अधिक देखना पसंद करते हैं, वह खेल है फुटबॉल। आप सभी इसके बारे में तो जानते ही होंगे, विदेशों में लोगों को क्रिकेट से ज्यादा फुटबॉल देखना पसंद होता है। इस खेल को लोगों के द्वारा बहुत प्रिय माना जाता है। तो, तो दोस्तों, जिस प्रकार से क्रिकेट में वर्ल्ड कप विश्व का सबसे बड़ा मुकाबला माना जाता है, उसी प्रकार से फुटबॉल में भी एक मुकाबला होता है जिसको fifa world cup कहा जाता है। गाइस fifa यानी कि federation international de football association के नाम से भी जाना जाता है। fifa की स्थापना उन्नीस सौ चार में की गई थी। उस समय fifa की स्थापना Belgium, Germany, Denmark, Sweden, Spain, France, Netherland और स्विट्जरलैंड जैसे देशों के बीच खेले जाने वाले मुकाबले के संचालन के लिए की गई थी। इस एसोसिएशन का मुख्यालय स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में है। गाइस जिस प्रकार से क्रिकेट के लिए एक एसोसिएशन होती है उसका नाम बीसीसीआई है। वह सभी अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों का आयोजन करती है। उसी प्रकार से फुटबॉल के लिए भी एक एसोसिएशन fifa है। fifa ही हमेशा फुटबॉल के अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों का आयोजन करती है। गाइस अब जानते हैं कि fifa की वजह से पाकिस्तान अमीर कैसे हो गया। दरअसल qatar इस बार fifa world cup 2022 की मेजबानी कर रहा है। टूर्नामेंट की सिक्योरिटी में उसे पाकिस्तान की मदद मिल रही है। वर्ल्ड कप की सुरक्षा के लिए पाकिस्तान ने अपने पैंतालीस सैनिकों को qatar भेजा है। qatar ने कई देशों से सुरक्षा बलों की मदद मांगी थी, जिसमें फ्रांस, जॉर्डन, टर्की, ब्रिटेन और अमेरिका शामिल है। फुटबॉल वर्ल्ड कप देखने के लिए अनुमानित 12 लाख फैंस qatar पहुंच सकते हैं, जिनकी सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए qatar ने देशों से ये मांग की। गाइस पाकिस्तान अकेला ऐसा देश है जिसने अपने पैदल सैनिकों को दोहा भेजा है। हाल के हफ्तों में पैंतालीस पाकिस्तानी पैदल सैनिक qatar पहुंचे हैं। द टेलीग्राफ से बात करते हुए एक वरिष्ठ पाकिस्तानी सैन्य अधिकारी ने कहा कि सैनिकों को आयोजन स्थल के भीतर और बाहर qatar अधिकारियों के मुताबिक सुरक्षा के लिए तैनात किया जाएगा। होटलों में भी फुटबॉल टीमों की सुरक्षा की जिम्मेदारी सशस्त्र सैनिकों की होगी। गाइस ये पहला मौका है जब पाकिस्तानी सैनिकों को विदेश में किसी अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट की सुरक्षा में तैनात किया गया है। qatar की ओर से दो बिलियन डॉलर के एक निवेश के बाद अगस्त में पाकिस्तान ने ऐलान किया कि ये वर्ल्ड कप की सुरक्षा में अपने सैनिकों को qatar भेजेगा। fifa की एक सिक्योरिटी टीम ने qatar जाने से पहले पाकिस्तानी सैनिकों को ट्रेनिंग दी थी। fifa टीम ने सैनिकों को स्टेडियम से एग्जिट और एंट्री, फुटबॉल टीमों की सुरक्षा और टूर्नामेंट के दूसरे सुरक्षा पहलुओं के बारे में जानकारी मुहैया कराई। साल 2010 में fifa world cup की मेजबानी हासिल करने के बाद qatar ने 2014 में अनिवार्य सैन्य सेवा की शुरुआत की थी। इसके तहत 18 से 35 साल के पुरुषों को सेना में चार महीने सेवा देने के लिए कहा गया था। सितंबर में qatar ने अपने सैकड़ों नागरिकों को अनिवार्य सैन्य सेवा और सिक्योरिटी सेट पॉइंट संचालित करने के लिए विदेशों से वापस बुलाया। गाइस qatar की सेना और पुलिस बलों की संख्या काफी कम है, जिस वजह से उसे सुरक्षा के लिए दूसरे देशों से मदद मांगनी पड़ रही है। तो गाइस qatar द्वारा दूसरे देशों से सैनिकों की मांग करना आपको कैसा लग रहा है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दे।